नमस्कार दोस्तों, एक और PYQ series previous year question series में आपका स्वागत है। हम लोग देख रहे हैं पिछले सालों के प्रश्न भारतीय राज व्यवस्था इंडियन POLITY के। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन वीडियो का। Panchayati Raj was first time introduced in, Panchayati Raj प्रथम प्रवर्तित किया गया कहाँ पे? आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या राजस्थान। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका डी, राजस्थान। तो ध्यान रखिएगा जो पंचायती राज है वो पहली बार इंट्रोड्यूस कहाँ करा गया था? वो करा गया था राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The main aim of the Panchayati Raj is, Panchayati Raj का प्रथम उद्देश्य है to increase rivalry between village people, ग्रामवासियों के बीच प्रतिद्वंद को बढ़ाना, मतलब आपस में झगड़ा। To train for election to village people, चुनाव में लड़ने के लिए ग्रामवासियों को प्रशिक्षण देना। Decentralisation of power among village people, ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपस में भिड़ाना भी नहीं होगा, ना ही चुनाव में ट्रेनिंग देने के लिए है, ये इसलिए है कि जो पावर है वो डिसेंट्रलाइज हो सके, नीचे तक पहुँच सके, और जो नीचे पंचायती राज में जो आपके इलेक्टेड आपके ये लीडर्स होंगे वो उनके पास भी कुछ पावर हो, तो डिसेंट्रलाइजेशन। तो क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? सी, ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण। ठीक है, तो ये है इसका मेन फंक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Panchayati Raj organised villages into an unit of local self government under. Panchayati Raj ने गाँव को स्थानीय स्वशासन की एक इकाई के तहत संगठित किया है। किसके तहत? मौलिक अधिकार, भारतीय संविधान की प्रस्तावना, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत या संविधान का सेवेंटी थर्ड संशोधन अधिनियम। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका डी, संविधान का जो तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम है सेवेंटी थर्ड, उसके तहत जो है पंचायती राज ऑर्गेनाइज हुई है, जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के तहत हुई है। ठीक है, तो अगर आ जाए कैसे ऑर्गेनाइज हुई है, कब बनी है, तो ये हुई है, कब संगठित हुई है, ये हुई है तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम के तहत। तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर डी था। ठीक है, in India the federal financial relation related to, Bharat में संघीय वित्तीय संबंध किससे संबंधित है? फाइनेंशियल रिलेशन बिटवीन स्टेट्स, राज्यों के बीच वित्तीय संबंध। Financial relations between centre and states, केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंध। Financial relations between centre and autonomous government, केंद्र और स्वायत्त सरकार के बीच वित्तीय संबंध, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, देखिए जो वित्तीय संबंध होगा वो किसके किसके बीच होगा? केंद्र सरकार और राज्यों के बीच। आप राज्यों राज्यों में थोड़ा ना होगा। जो राज्य सरकार है वो काफी अपना जो बजट का हिस्सा है वो किससे लेती? केंद्र सरकार से। केंद्र सरकार बांटती है पैसा। राज्य सरकारों के पास भी अपनी खुद की पावर है टैक्स कलेक्ट करने की, लेकिन जीएसटी के बाद वो थोड़ी बहुत कम हो गई है, तो इनको केंद्र सरकार के ऊपर थोड़ा बहुत डिपेंड रहना पड़ता है। तो यही होता है वित्तीय संबंध, केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंध। तो संघीय वित्तीय संबंध का मतलब ये है financial relations between centre and states. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? It is possible to form a separate Jharkhand state from Bihar by, Bihar से अलग झारखंड राज्य बनाना संभव है। देखिए झारखंड जो है राज्य तो बन ही चुका है, बिहार से अलग होके बना। अब ये पूछ रहा है कैसे बन, बना था, ठीक है, कैसे बनाया गया था। राज्य विधानसभा में कानून पारित हुआ, राज्यपाल के अध्यादेश को पारित करना, संवैधानिक दायित्व को पूरा करना, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा फुलफिलिंग द कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन, संवैधानिक दायित्व को पूरा करना। देखिए संसद में कानून पास होना होता है, बिल पास होना होता है, इसके लिए राज्य विधानसभा में कानून अगर पारित हो भी जाए, बिहार राज्य जो आपकी विधानसभा उसमें अगर कानून पारित कर दे कि अलग करना तो भी ना कर पाती। ये हुआ संसद के थ्रू ही है, ठीक है। पहले राष्ट्रपति बिहार की सरकार से पूछते हैं कि आपकी क्या राय है, वो अपनी राय देगी अलग करना है नहीं करना, और वो राय बात देना ही है राष्ट्रपति पे। फिर राष्ट्रपति संसद को बोलेंगे लाओ ये कानून लाओ पास करो, और फिर इस राज्य को अगर अलग करना है जैसा संसद ठीक समझे फिर वो करेगी। उसमें संसद के बारे में नहीं दिया हुआ, लेकिन यह ऑप्शन दे दिया है संवैधानिक दायित्व को पूरा करना, तो इसलिए यही होगा सी, ठीक है। और ना ही राज्यपाल के अध्यादेश से कोई राज्य अलग होता है, ध्यान रखिए। Next question, who has the power to appoint Anglo Indian community in Lok Sabha? Lok Sabha में एंग्लो इंडियन समुदाय को नियुक्त करने की शक्ति किसके पास है? तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर है, पहले तो ऑप्शंस देखते हैं। माइनॉरिटी कमीशन, अल्पसंख्यक आयोग, प्रेसिडेंट, भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या उपराष्ट्रपति। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, भारत के राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इन्हीं के पास में पावर है अपॉइंट करें, नॉमिनेट करें किसको, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को। दो मेंबर वो करते हैं लोकसभा में। और ये जो आपका ये जो प्रोविजन था एंग्लो इंडियन वाला, ये भी हटा दिया है इस सरकार ने, जो 2019 में या बीस, 2020 में संशोधन अधिनियम करके इस जो प्रावधान था एंग्लो इंडियन वाला, इसको भी हटा दिया है, ठीक है। लेकिन राज्यसभा में 12 मेंबर नॉमिनेट होते हैं, वो अभी तक है, ये भी पिछली वीडियो में बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who is the supreme executive in India? Bharat में सर्वोच्च कार्यकारी कौन है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, नेता प्रतिपक्ष या आपका भारत सरकार के कैबिनेट सचिव। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो है राष्ट्रपति। जो सर्वोच्च कार्यकारी हैं, कौन संविधान ने जिनको शक्ति दी है सर्वोच्च कार्यकारी होने की, वो किसको दी? राष्ट्रपति के पास। लेकिन वो किसकी सलाह पे काम करते हैं? प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद। लेकिन अगर क्वेश्चन आई जाए तो सर्वोच्च कार्यकारी किसके पास है, तो वो तो आपके किसके पास है? प्रेसिडेंट के पास है। लेकिन वो सलाह पे काम करते हैं, किसकी? एडवाइस पे काम करते हैं प्राइम मिनिस्टर और मंत्रिपरिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In India the election of president is done by direct election. Bharat में राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा होता है? प्रत्यक्ष चुनाव, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, एकल हस्तांतरणीय वोट प्रणाली, प्रोपोर्शनल वोट सिस्टम, आनुपातिक मत प्रणाली, ओपन बैलेट सिस्टम, खुला मत पत्र प्रणाली। इसका जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका बी। इसके थ्रू होता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, एकल हस्तांतरणीय वोट प्रणाली के तहत होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which is the upper house of the state legislature in India? Bharat में राज्य विधानमंडल का उच्च सदन कौन सा है? लेजिस्लेचर लेजिस्लेटिव काउंसिल या विधान परिषद, विधानसभा, राज्यपाल का कार्यकाल, इनमें से कोई नहीं। तो जो अपर सदन होता है वो है आपका विधान परिषद, ठीक है, लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेटिव हो गई है, ठीक है। तो कौन अपर सदन है, या आपका अपर हाउस है या उच्च सदन है, वो है विधान परिषद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? By which constitutional amendment act the Panchayati Raj institution got constitutional status? किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्राप्त हुआ? ये भी मैंने बताया भी था, तिहत्तरवा, सेवेंटी वन, सेवेंटी फोर, या इनमें से कोई भी नहीं। तो जो करेक्ट आंसर है वो है seventy third. Seventy third constitutional amendment act के बाद ही, छिहत्तरवा संविधान संशोधन अधिनियम के बाद ही जो पंचायती राज थे उनको एक कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा प्राप्त हुआ, संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ, ठीक है। अगर यही थे इस वीडियो के क्वेश्चंस, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। यहीं पे वीडियो भी ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।